Hello kids, once again welcome back to my channel NEETAIIMSBiologyBIOMANIA और मैं हूं आपकी बायो गुरु। बच्चों, कुछ बच्चों के मेरे पास में मैसेज आ रहे हैं कि मैम आप प्लीज चैप्टर्स जो आपने NCERT के एक्सप्लेन कर दिए हैं उनकी समरी भी अपलोड कर दीजिए, उनकी मतलब समरी को भी एक्सप्लेन कर दीजिए। तो डेफिनेटली मैं उनकी समरी एक्सप्लेन कर दूंगी बच्चों, लेकिन मैं आपसे कहना चाहूंगी कि अगर जब आप चैप्टर को पढ़ रहे हैं और उस टाइम पे आपको चैप्टर को पढ़ने के बाद में अगर चैप्टर समझ में नहीं आ रहा है या फिर आप उसकी जब समरी को रीड आउट करते हैं और वो आपको अगर समझ में नहीं आ रही है तो इसका मतलब कि आपको वो चैप्टर समझ में नहीं आया है। तो इसके लिए आपको दोबारा से देखना चाहिए वीडियो और दोबारा से आपने जहां कहीं पे भी NCERT में चीजों को नोट डाउन किया है उनको चेक करना चाहिए कि क्या रीजन है कि जिनकी वजह से आपको ये समरी क्लियर नहीं हो पाई, क्योंकि समरी में चैप्टर के जो सारी चीजें मैंने पहले ही एक्सप्लेन कर दी हैं वही सारी चीजें आपकी समरी में एक शॉर्ट फॉर्म में दे रखी होती हैं। डेफिनेटली मैं एक्सप्लेन करूंगी समरी अगर आपको डिमांड होगी, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ही ये वीडियोस बना रही हूँ, तो मेरा मोटिव ही यही है जबकि आप लोगों तक बेस्ट नॉलेज पहुंचाना। तो डेफिनेटली मैं अगर आपकी डिमांड होगी तो मैं समरी भी बना दूंगी, लेकिन मेरी समझ से अगर आप, यहाँ पे मैं समरी एक्सप्लेन कर भी देती हूँ और आप उसको समझ भी जाते हैं तो फिर भी कहीं ना कहीं डाउट रहेगा कि आपको चैप्टर में से कुछ चीजें समझ में नहीं आई हैं। तो जिन चैप्टर्स की मैं समरी अपलोड कर रही हूँ और उन चैप्टर्स के वीडियोस अगर NCERT Explanation के आप लोगों ने पहले नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक्स मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The living world is rich in variety. जो लिविंग वर्ल्ड है हमारा, जिसमें हम लोग रह रहे हैं, बायोलॉजिकल वर्ल्ड, इसमें बहुत ही ज्यादा वैरायटीज हैं। Millions of plants, animals and have been identified and described, but a large number still remains unknown. यहाँ तक कि हमें बहुत ही मिलियंस ऑफ नंबर में प्लांट्स भी पता चल चुके हैं, मिलियंस ऑफ नंबर में ही एनिमल्स के बारे में भी हमने आइडेंटिफाई कर लिया है, बहुत सारों को बहुत सारे लेवल पे डिस्क्राइब भी कर दिया है, उनके कंप्लीट क्लासिफाई भी किया है, लेकिन अभी भी कुछ ऐसा लेवल है जो हम लोगों से अननोन है, जिसके बारे में हम अभी भी नहीं जान पाए हैं। ओके, इसका मतलब हमारी डिस्कवरी अभी हम ये नहीं कह सकते कि हमने हर एक प्लांट को आइडेंटिफाई कर चुके हैं, हर एक एनिमल को आइडेंटिफाई कर चुके हैं। The very range of organism in terms of size, color, habitat, physiological and morphological features make us seek the defining characteristics of living organism. अच्छा, जो हमने ये वेरीफाई किए हैं ऑर्गेनिजम्स, जो भी हमने आइडेंटिफाई किए हैं आप कह सकते हैं, तो वो हमने किस बेसिस पे किए हैं? उनको हमने साइज के, एनिमल्स के, प्लांट्स के साइज के बेसिस पे किया है, कलर्स के बेसिस पे किया है, हैबिटेट मतलब उनका कैसा रहन सहन है, कैसी जगहों पर वो पाए जाते हैं, उनके फिजियोलॉजिकल कैरेक्टर कैसे हैं, उनकी मॉर्फोलॉजी कैसी है, यानी कि दिखने में कैसे फीचर्स हैं उनके। तो इन सब के बेसिस पे ही हमने लिविंग ऑर्गेनिजम्स को क्या किया है, अलग वैरायटी में आप कह सकते हैं कि बहुत सारी जो रेंज हमने डिस्क्राइब की है वो इसी बेसिस पे की है, ठीक। In order to facilitate the study of kinds and diversity of organisms, biologists have evolved certain rules and principles the for identification, nomenclature and classification of organism. जितनी भी हमने वैरायटी पढ़ी है प्लांट्स के बारे में, यानी कि कंप्लीट ऑर्गेनिजम्स के बारे में जितनी भी हमने पढ़ी है, तो बायोलॉजिस्ट ने उन्हीं के बेसिस पे बहुत सारे रूल्स और प्रिंसिपल्स बनाए हैं किन चीजों के लिए, आइडेंटिफिकेशन करने के लिए, मतलब उनको पहचानने में, आइडेंटिफाई करने में, दूसरा उनको नॉमेनक्लेचर यानी कि उनको नेम देने में, और तीसरा क्लासिफिकेशन यानी कि किस ऑर्गेनिज्म को किस जगह पे प्लेस करना है उस बेसिस पे हमने कैसे क्लासिफाई किया है। तो बायोलॉजिस्ट ने इन्हीं जो हमने डिस्कवरी की है, जो हमने वेरिएशंस के बेसिस पे जो डिस्कवर किए हैं ऑर्गेनिज्म, उन्हीं के बेसिस पे इन्होंने ये तीन चीजें डिफाइन की हैं। The branch of knowledge dealing with these aspect is referred to as taxonomy. और जो ब्रांच इन सारी चीजों को डील कर रही है, यानी कि ऑर्गेनिजम्स के आइडेंटिफिकेशन को, नॉमेनक्लेचर को एंड क्लासिफिकेशन को, तो उस ब्रांच को हम क्या कहते हैं, टैक्सोनॉमी कहते हैं, ठीक है। The taxonomic studies of various species of plants and animals are useful in agriculture, forestry, industry and in general for knowing our bioresources and their biodiversity. जो टेक्सोनॉमिक स्टडीज है वेरियस स्पीशीज की, चाहे वो प्लांट्स की हो या फिर एनिमल्स की हो, तो वो कहाँ पे हमें यूज होती है, जो हमने उसको इस तरह से अच्छे से डिस्क्राइब कर दिया है, तो वो एग्रीकल्चर में, फॉरेस्ट्री में, इंडस्ट्रीज में, या फिर जनरल हम अपने बायो रिसोर्सेज के बारे में जानना चाहते हैं तो, या फिर उनकी डाइवर्सिटी को जानना चाहते हैं तो यूज होती है। The basics of taxonomy like identification, naming and classification of organisms are universally evolved under international codes. अब जो उन्होंने टैक्सोनॉमी में आइडेंटिफिकेशन नेम दिए हैं, क्लासिफाई किया है ऑर्गेनिजम्स को, जो नॉमेनक्लेचर दिया है, तो वो ऐसा नहीं दिया है कि वो किसी एक पर्टिकुलर एरिया के हिसाब से उन्होंने दे दिया कि उन्होंने पर्टिकुलर जिस जगह पे सपोज that कोई स्पीशीज अगर अफ्रीका में डिस्कवर की है तो उन्होंने वहां के क्लाइमेट वहां के अकॉर्डिंग नेम दे दिया, या जिन्होंने डिस्कवर किया उस साइंटिस्ट के बेसिस पे नेम दे दिया। नहीं, उन्होंने उन चीजों को जो डिफाइन किया है, उनकी स्पीशीज, उनके बारे में जो भी बताया है वो ऐसे कोडिंग में बताया है जिससे कि वो ऑल ओवर वर्ल्ड में एक ही नाम से जानी जाए। आप सभी को पता है कि हर एक चीज का एक कॉमन नेम होता है और एक साइंटिफिक नेम होता है, ठीक है। सपोज that mango है तो mango is the common name, Mangifera indica जो हुआ वो उसका क्या हुआ, साइंटिफिक नेम हुआ। अगर पीस की बात करते हैं तो पीस का कॉमन नेम हो गया, पाइसम सटाइवम उसका साइंटिफिक नेम हो गया। तो ऑल ओवर वर्ल्ड में अगर कहीं पे भी किसी को पीस नहीं पता है तो वो पाइसम सटाइवम साइंटिफिक नेम से उसको आइडेंटिफाई करता है। तो ये चीज का बहुत ध्यान रखा गया है कि इंटरनेशनल जो कोडिंग की गई है वो बहुत ही सोच समझ करके बहुत ही स्पेशलाइज तरीके से की गई है। Based on the resemblance and distinct differences, each organism is identified and assigned a correct scientific biological name comprising two words as per the binomial system of nomenclature. मैंने बायोनोमियल सिस्टम नॉमेनक्लेचर का पढ़ाया हुआ है, इसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो उसमें यही बताया गया है कि हर एक ऑर्गेनिज्म को जो असाइन किया गया है नेम, वो बिल्कुल सही तरीके से उसके साइंटिफिक और बायोलॉजिकल नेम को कंप्राइज करके एक साथ मिला करके दो वर्ड्स को करके किया गया है। इसी वजह से इसको क्या कहा जाता है बच्चों, बायोनोमियल कहा जाता है, ठीक है। An organism an organism represents occupies a place और position in the system of classification. हर एक ऑर्गेनिज्म की जो क्लासिफिकेशन होता है हमारा, जो हम लोगों ने क्लासिफिकेशन पढ़ा था आप सभी को याद होगा, जो genus, family, species, order, class, okay, phylum, ये जो हम लोगों ने पढ़ा था, मैंने नीचे से पढ़ा है इसको। तो उसमें हर एक ऑर्गेनिज्म की अपनी एक अलग फिक्स्ड प्लेस होती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सब एक जगह पे है, सबकी अलग-अलग प्लेस है उनके आइडेंटिफिकेशन के according. There are many categories, ranks and are generally referred to as taxonomic categories और टैक्सा। यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरीज हैं, बहुत सारी रैंक है, बहुत सारी टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं या फिर टैक्सा आप कह सकते हैं। All the categories constitute a taxonomic hierarchy. और ये सारी कैटेगरीज जो हैं एक प्रॉपर हायरार्की में चलती हैं। ऐसा नहीं है कि किसी के बाद में भी किसी की कैटेगरी आ जाए, तो इनकी एक प्रॉपर हायरार्की है कि इसके बाद में ये चीज आनी है तो वो उसी के बाद में आएगी, ठीक है। आगे है taxonomist have developed a variety of taxonomic aids to facilitate identification, naming and classification of organisms. Taxonomist ने जो है बहुत सारे ऐसी चीजें भी एड्स आप कह सकते हैं जो डेवलप किए हैं, वो आइडेंटिफिकेशन और नेमिंग और क्लासिफिकेशन को जो ऑर्गेनिजम्स का हम कर रहे हैं उसको फैसिलिटेट करने के लिए किए हुए हैं। बहुत सारे एड्स इन्होंने टैक्सोनॉमिक एड्स डेवलप कर रखे हैं। So these studies are carried out from the actual specimens which are collected from the field and preserved as referral in the form of herbaria, museums and in botanical gardens and zoological parks. जो ये जो है ये स्पेसिमेंट्स उन्होंने कलेक्ट किए हुए हैं या फिर जो स्टडीज उन्होंने बताई है कि इस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के बारे में ऐसा ऐसा नॉलेज है, तो जो चीजें उन्होंने बताई हैं उनको प्रॉपरली फील्ड से कलेक्ट किया गया है या फिर उनको प्रॉपरली हर्बेरियम फाइल्स जो हर्बेरिया होते हैं बड़े लेवल पे उन पे प्रिजर्व करके रखा गया है या म्यूजियम्स में रखा गया है या फिर बोटानिकल गार्डन्स है, जूलॉजिकल पार्क्स है, इनमें रखा गया है। तो प्रॉपर स्टडी के बाद ही उन्होंने एक्सप्लेनेशन दिए हैं, ठीक है, कोई भी गेसिंग यहाँ पे नहीं हुई है। It requires Special techniques for collection and preservation of specimens in herbaria and museums. और आप सभी को पता है हर एक का रखने का, हर एक स्पेसिमेन को रखने का तरीका अलग है, तो यहाँ पे बहुत सारी स्पेशल टेक्निक्स होती हैं जिनके बेसिस पे ही कलेक्शन किए जाते हैं, जिनके बेसिस पे ही प्रिजर्व किया जाता है स्पेसिमेंस को हर्बेरिया और म्यूजियम्स में। Live specimens on the other hand of plants and animals are found in botanical gardens and in zoological parks. अगर आप बात करते हैं लाइव स्पेसिमेंट्स की तो वो आप कहाँ देख सकते हैं? बोटानिकल गार्डन्स में आप प्लांट्स के बारे में देख सकते हैं, बहुत सारी मिलेंगी वैरायटी। इसका बेस्ट एग्जांपल आपका national botanical research institute NBRI Lucknow है, वहां पे बहुत सारी वैरायटी, ऑलमोस्ट आपको बहुत ज्यादा वैरायटी आपको प्लांट्स की वहां पे स्टडी करने के लिए मिल जाएगी। दूसरा आपका जो जूलॉजिकल पार्क्स हैं वहां पे आपको एनिमल्स के बारे में बहुत सारी वैरायटीज के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी। Taxonomist also prepare and disseminate information through manuals and monographs for further taxonomic studies. Taxonomist जो होते हैं वो इसके लिए बहुत सारे इंफॉर्मेशन के थ्रू इनके बहुत सारे मैनुअल्स प्रिपेयर करते हैं, बहुत सारे मोनोग्राफ्स प्रिपेयर करते हैं, जिससे कि आगे के टैक्सोनॉमिक जो स्टडीज होती हैं उनमें बहुत सारी हेल्प मिलती है। Taxonomic keys are tools that help in identification based on characteristic. जो ये टैक्सोनॉमिक कीज हैं, जो ये जो टैक्सोनॉमिक कीज हैं, ये एक तरह से टूल्स होते हैं जो हमें आइडेंटिफाई करने के में हेल्प करते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म को उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे। तो बच्चों ये आपकी फर्स्ट चैप्टर की समरी यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। अगर आप लोगों की और कुछ ऐसे ही डिमांड होती है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो बनाऊंगी ताकि आप लोगों की सारी रिक्वायरमेंट फुलफिल हो सके। ठीक है, जो बच्चे नए हैं चैनल पे, उन्होंने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब कर लें ताकि उनको इस तरह से सारे ही वीडियो आगे टाइमली मिल सके। और इसके लिए आपको बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि आपको अपडेट्स टाइमली मिल सके। अदरवाइज आपको जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी तो आपको इस बारे में नहीं पता चलेगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो don't forget to press the like button and बच्चों please share with your friends so that they will also get benefit in this lockdown period. So guys, thank you for watching this one. Bye bye for this time. Stay tuned with Biomania.